क्यारे साथियों आप से भी का स्वागत करता हूं अपने MRS Study परिवार में तो डियर यहां पे राजस्तान स्टाफ सेलेक्शन बोर्ड के तरफ से एक्जाम कलेंडर जो है आपका जारी किया गया है एनुवल और यह जो एक्जाम कलेंडर है इसमें एक्जाम का डेट एक्जाम का नाम एक्जाम जो है का रिजल्ट कब आएगा वो यहां पे जो है टिंटेटिव डेट जो है दिया गया है एक निउस पिपर में आर्टिकल भी आया था इसके रिगार्डिंग जो कि जब भी आपका एक्जाम कलेंडर निकाला जाएगा इस तरीके से जो है यहां पे किया गया एक्जाम कलेंडर तो अल देख सकते हो कि आपका एक्जाम का मोड क्या होगा यानि कॉमन इलिजबिलिटी टेस्ट होगा या नन कॉमन इलिजबिलिटी टेस्ट होगा परिच्छा का डेट कब होगा किस माध्यम से एक्जाम होगा और प्रीड डॉक्में वेरिफिकेशन से पहले का जो रिजल्ट है यानि डॉक्मेंट वेरिफिकेशन के लिए जो रिजल्ट आएगा वो कब आएगा वो यहां पे डेट दिया गया है और इधर नाम आफ एक्जाम मिनेशन जो आपका दिया गया है तो जूनियर इंस्ट्रक्टर मेकेनिकल डीजल डारेक्ट रिक्विप्मेंट दो एक्जाम दोजाचोविस तो यह नन सीविटी होने वाला है जो कि 16 नोवंबर को आपका होगा और इसका एक्जाम जो है ऑनलाइन लिया जाएगा यहनि कंप्यूटर बेस टेस्ट होगा और एक रिजल्ट जो है 23 मार्च दोजार पचीस को जो है जारी किया जाएगा इस तरीके से आपका कंप्यूटर लैब एंड आई टी लैब इंप्लोइबिलीटी स्कील कॉसल रिफ्री जनरेशन एंड एसी टेकनीसियन अलग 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 माध्यम से लिये जाएंगे और उसका एक्जाम का रिजल्ट कवाएगा वो भी आपका यहां पे जो है दिया गया है इसके अलावा जो जूनियर इंस्ट्रक्टर सोलर टेकनीस का जो है यहां पे दिया गया है जो कि ऑनलाइन या ओफलाइन एक्जाम हो सकता है जो कि गुवर्मेंट बाद में डिसाइड करेगी लेकिन कुछ एक्जाम जो है डिसाइड कर चुकी है कहां इसका ऑनलाइन लेना है कि ऑफलाइन लेना है वही अगर हम जूनियर इंजिनिय बिद्धूत यांत्रिक और सिविल का बात किया जाए तो ये जो एक्जामस आपके होंगे ये आपके फरवरी में होंगे अगर सिविल का बात किया जाए चाहे डिपलोमा वाले हों या डिग्री वाले हों एक्जाम जो है गारा फरवरी को होगा कब गारा फरवरी दो हजर जारी कर दिया जाएगा तो यह तमाम जनकारी यहां पर आपका दिया गया है यह कलेंडर जो है हम अपने टेलीग्राम चैनल यहां सटडी ऑफीसिल पर आपको डाल देंगे आप इसे चेक आउट कर सकते हैं और जो लोग भी हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं वो लोग प्ल में पता चल सके मिलते हैं नई वीडियो में नई अपडेट के साथ तैंक यू